नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि रैबिजोल DSR कैपसूल का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, रैबिजोल DSR कैपसूल को कैसे लेना चाहिए और रैबिजोल DSR कैपसूल की वज़स से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, रैबिजोल DSR कैपसूल पेट में उत्पन होने वाले एसिट की मात्रा को कम करता है, रैबिजोल DSR कैपसूल का उप्योग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, खटी डकारे आने पर, सीने में जलन होने पर और पेट में अलसर होने पर रैबिजोल DSR कैपसूल का उप्योग किया जाता है, रैबिजोल DSR कैपसूल को डॉक्तर एंटिबायोटिक दवाओं या अन्य दवाओं के साथ दवाओं की वज़़ से होने वाले साइड इफेक्स को कम करने के लिए भी लेने की सला दे सकता है। जैसे दर्थ को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं की वज़़ से पेट में जलन, पेट में दर्थ या पेट में अलसर हो सकती है। इसलिए इन साइड इफेक्स को रोकने के लिए भी आपका डॉक्तर रेबिजोल डियसर कैप्सूल को दर्थ की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है। ज्यादातर एंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य साइड इफेक्स में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है। इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं की वज़़ से ये साइड इफेक्स ना हो। इसलिए आपका डॉक्तर रेबिजोल DSR कैपसूल को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा रेबिजोल DSR कैपसूल का उपयोग कुछ मेडिकल कंडिशन्स जैसे गैस्ट्रिक अलसर, एसिड रिफलक्स और जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम को ट्रीट करने के लिए भी किया जाता है। जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम एक ऐसी स्थिती है, जिसमें पेट में एसिड का उत्पादन बहुत अधिक होता है। रेबिजोल DSR एक ब्रैंड नेम है। रेबिजोल DSR कैपसूल के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। रैबिजोल DSR Capsule के अंदर सॉल्ट कमपोजिशन रैबिप्राजोल और डोमपेरिडोल होता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि रैबिजोल DSR Capsule की वज़से क्या side effects हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में रैबिजोल DSR Capsule की वज़से कोई side effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में रैबिजोल DSR Capsule की वज़से कुछ सामान्य side effects हो सकते हैं। जैसे पेट में दर्द, पेट से गैस निकलना, मुँ में सूखापन, सिर्दर्द, शरीर की मासपेसियों या जोडों में दर्द होना, चक्कर आना वद्दस्थ होने की समस्या हो सकती हैं। इसके अलावा रैबिजोल DSR Capsule की वज़से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती हैं। इसलिए डॉक्तर की सला के बिना रैबिजोल DSR Capsule को दो सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए। लंबे समय तक या दिन में कई बार रैबिजोल DSR Capsule को लेने से ऑस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है। ऑस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्या बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखली हो जाती है। रैबिजोल DSR Capsule की वज़से ऑस्टियोपोरोसिस तभी होता है जब रैबिजोल DSR Capsule का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए। अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से रैबिजोल DSR Capsule को ले रहे हैं तो आपको कैलशियम और विटामिन D के सप्लिमेंट्स डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए। ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके या आपको कैलशियम से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए। और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धुप में बैठना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की रैबिजोल DSR कैपसूल को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर रैबिजोल DSR कैपसूल को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सला देते हैं। रैबिजोल DSR कैपसूल को खाना खाने से कम से कम एक घंते पहले लेना चाहिए। वैसे प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए रैबिजोल DSR कैपसूल का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है। लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को रैबिजोल DSR कैपसूल को लेने की सला दे सकता है। इसलिए डॉक्तर की सला के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को रैबिजोल डियेसर कैपसूल को नहीं लेना चाहिए.